Hello guys, my name is Sanjay Gagiyan. आपके अपने प्लेटफॉर्म Gagiyan classes में आपका स्वागत करता हूं। आप सभी को पता है क्लास टेंथ की मैथ सीरीज को स्टार्ट किया हुआ है और आज हम एक्सरसाइज 2.4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकंड क्वेश्चन लेंगे और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें आपको कह के चला है, ये कह के चला है verify the number given alongside of the cubic polynomial, यानी कि आपके पास कोई क्यूबिक polynomial दे के चला है, यानी कि और एंड there zeros, और उसके नीचे उसकी क्या देके चला है, जीरोस देके चला है, शून्यक देके चला है। तो हमें क्या करना है, हमें वेरीफाई करना है कि ये जीरोस इस polynomial की है या नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट में कह के चला है also verify the relationship between the zeros and the coefficient in each case, यानी कि आपको कोफिशिएंट और जीरोस के बीच में रिलेशन बताना है कि उनके बीच में रिलेशन क्या है। कहने का मतलब आपको फॉर्मूला यहाँ पे क्या करना है, ड्राइव करना है। तो जैसे आपके पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपके पास है x की क्यूब माइनस के फोर एक्स स्क्वायर प्लस के फाइव एक्स माइनस के टू, और इसकी जो जीरोज दे के चला है वो जीरोज जो दे के चला है वो कौन कौन सी दे के चला है, जीरोज दे के चला है टू कोमा वन, और आपके पास कितनी दे के चला है one, two comma one comma one, ये आपके पास इसकी जीरोज दे के चला है। तो ये हमारा कोई polynomial है, उसमें हमें वेरीफाई करना है कि इस polynomial की जीरोज है या नहीं है। तो हम क्या काम करेंगे, इस polynomial में सबसे पहले रखेंगे टू। जब हम टू रखेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, टू की क्यूब माइनस के फोर इंटू के टू का स्क्वायर प्लस के फाइव इंटू के कितना आ जाएगा टू, और माइनस के कितना आ जाएगा टू। पी इंटू के टू बड़ा कुल हमारे पास क्या आ जाएगा एट माइनस के टू टू ज़ा फोर, फोर ज़ा कितना हो जाएगा सिक्सटीन प्लस के टेन और माइनस के कितना आ जाएगा टू। टेन और एट कितना हो जाएगा हमारे पास एट्टीन, एट्टीन माइनस टू सिक्सटीन, तो हमारे पास पी टू जो हो जाएगा हमारे पास सिक्सटीन माइनस के सिक्सटीन, यानी कि कैंसिल आउट करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया जीरो। तो हम कह सकते हैं कि जो टू है वो इस polynomial की क्या है, जीरोज है, क्योंकि ये polynomial क्या निकल कर आ गया आपका जीरो। अब बात करते हैं, अब रखते हैं पी वन को, पी वन को पी वन में देखेंगे हम तो कितना आ जाएगा वन की क्यूब माइनस के फोर इंटू के वन का स्क्वायर प्लस के फाइव इंटू के वन माइनस के कितना आ जाएगा टू। तो पी वन कितना आ जाएगा हमारे पास वन के क्यूब वन माइनस के फोर, वन का स्क्वायर कितना आ जाएगा वन, फाइव माइनस के कितना आ जाएगा टू। तो पी वन कितना आ जाएगा हमारे पास वन माइनस के फोर प्लस के फाइव माइनस के टू। तो P1 हमारे पास जो आया वो कितना आया five one six four two six, यानी कि सिक्स माइनस के सिक्स कितना आ गया हमारे पास जीरो। तो हम ये कह सकते हैं कि टू वन वन इस polynomial की क्या है हमारे पास जीरोज है।
अब बात करते हैं रिलेशनशिप बताना है कोफिशिएंट के बारे में। लेट कर लेंगे कोई ट्राई आपका जो क्यूबिक polynomial वो क्या होगा हमारे पास, ए एक्स की क्यूब प्लस के बी एक्स स्क्वायर प्लस के सी एक्स प्लस के डी। तो इससे हमारे पास ए की वैल्यू क्या होगी, जब हम कंपेयर करेंगे ए की वैल्यू वन होगी, बी की वैल्यू माइनस के फोर होगी, सी की वैल्यू फाइव होगी और आपके पास डी की वैल्यू कितनी होगी, माइनस के टू होगी। डी की वैल्यू कितनी होगी, माइनस के टू होगी। तो सबसे पहले हम सम ऑफ आपका जीरोज करेंगे, तो सम ऑफ जीरोज क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस के बीटा प्लस के हमारे पास क्या हो जाएगा, गामा। ये हमारे पास होगी अल्फा, ये हमारे पास होगी बीटा और ये हमारे पास होगी गामा। तो हम इन्हें ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा, टू प्लस के वन प्लस के वन, तो हमारे पास कितना आ जाएगा फोर, नीचे एज्यूम कर लेंगे वन, नीचे क्या एज्यूम कर लेंगे वन, और वन किसकी वैल्यू है हमें पता है ए की वैल्यू है, और फोर किसकी वैल्यू है हमें पता है बी की वैल्यू है, और माइनस यहाँ पे लग रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि alpha plus beta plus gamma किसके इक्वल होगा, माइनस के बी अपॉन ए के। ये हमारा रिलेशनशिप क्या हो गया, वेरीफाई हो गया। बात करते हैं हम अल्फा बीटा बीटा गामा और गामा अल्फा की। तो हमारे पास हो जाएगा अल्फा कितना आ जाएगा दो इंटू के वन प्लस के वन इंटू के वन प्लस के कितना आ जाएगा वन इंटू के टू। तो हमारे पास कितना आया टू प्लस के वन प्लस के टू, कितना आ गया हमारे पास फाइव, और नीचे क्या अज्यूम कर लेंगे वन। वन किसकी वैल्यू है हमें पता है, वन वैल्यू है हमारे पास ए की, और फाइव किसकी वैल्यू है, फाइव हमारे पास वैल्यू है सी की। तो हम कह सकते हैं कि alpha plus alpha beta beta gamma gamma alpha का जो सम होता है वो किसके इक्वल होता है, सी अपॉन ए के इक्वल होता है। बात करते हैं थर्ड में अल्फा बीटा और गामा की। अल्फा हमारे पास दो, टू इंटू वन इंटू के कितना आ जाएगा वन, टू इंटू के वन इंटू के वन हमारे पास कितना आ गया टू, अपॉन के वन हम एज्यूम कर लेंगे। तो हम कह सकते हैं टू किसकी वैल्यू है, टू हमारे पास, टू हमारे पास किसकी वैल्यू है, टू हमारे पास है, यो वन किसकी वैल्यू है ए की। तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे माइनस, तो हमारे पास कितना आ जाएगा आपका डी। तो हमारे पास अल्फा बीटा इंटू गामा किसके इक्वल है, माइनस के डी अपॉन ए के यहाँ पे क्या होगा आपके पास इक्वल होगा, माइनस के डी अपॉन ए के हमारे पास क्या होगा इक्वल होगा। तो इस तरह हम इसमें पहले जीरोस को वेरीफाई करेंगे कि इस polynomial के जीरोस है या नहीं है, और फिर इसके बाद रिलेशनशिप बताएंगे कि इसका फॉर्मूला आपके पास क्या है। अल्फा बीटा गामा का जो सम है वो माइनस बी अपॉन ए है, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का सी अपॉन ए है, alpha into beta into gamma हमारे पास माइनस के डी अपॉन ए है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर सेकंड। बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की।
अब जो हमें देखना है वो देखना है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कह के चला है, क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या कह के चला है, find a cubic polynomial with the sum, sum of the product of it is, of it is zeros taken two at a time and the product of it is zeros। यानी कि क्वेश्चन में कहने का मतलब क्या है, क्वेश्चन में कहने का मतलब ये है कि आपके पास अल्फा प्लस बीटा और प्लस के गामा की वैल्यू दे के चला है, और आपके पास क्या दे के चला है, आपके पास वैल्यू दे के चला है अल्फा बीटा, बीटा गामा और आपके पास गामा अल्फा, इसकी वैल्यू दे के चला है, और साथ में दे के चला है alpha into beta into gamma की आपके पास वैल्यू दे के चला है। तो जीरोज का प्रोडक्ट जो सम है वो कितना है आपके पास, वो है आपके पास क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टू। इसके बाद हमारे पास कितना है माइनस के सेवन, और इसके बाद हमारे पास कितना है माइनस के फोर्टीन, इसके पास कितना है हमारे पास माइनस के फोर्टीन। तो हमें क्या करना है, हमें जो करना है वो एक क्यूबिक polynomial को ड्राइव करना है। तो लेट कर लेंगे ए एक्स की क्यूब प्लस के कितना हो जाएगा बी एक्स स्क्वायर प्लस के कितना हो जाएगा सी एक्स प्लस के कितना हो जाएगा डी। आपने अभी फॉर्मूला निकाला alpha plus beta plus gamma किसके इक्वल था माइनस के बी अपॉन ए के। इसके नीचे क्या एज्यूम कर लेंगे वन, इसके भी नीचे क्या एज्यूम कर लेंगे वन, और ये किसके इक्वल था, ये था सी अपॉन के ए, और ये हमारे पास इसके नीचे भी वन एज्यूम कर लेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस के डी अपॉन के ए, माइनस के डी अपॉन ए। तो हम ये कह सकते हैं ए की वैल्यू हमारे पास, अगर हम इन वैल्यू को पुट करेंगे अपनी जो हमने लेट करी है क्यूबिक polynomial, उसमें ये वैल्यू पुट करेंगे तो ए is equal to हमारे पास क्या आ रहा है, ए is equal to हमारे पास आ रहा है वन, तो कितना आ जाएगा वन इंटू के एक्स की क्यूब प्लस बी की वैल्यू हमारे पास कितनी निकल कर आई है माइनस के टू इंटू के कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर। सी की वैल्यू हमारे पास कितनी निकल के आई है माइनस के सेवन इंटू के एक्स, और डी की वैल्यू हमारे पास कितनी निकल के आया है माइनस माइनस प्लस यानी कि फोर्टीन। तो वन इंटू एक्स कितना हो जाएगा एक्स की cube plus minus minus two x square minus seven x और प्लस के फोर्टीन, और यही क्यूबिक polynomial हमें क्या करना था यहाँ पे ड्राइव करना था। तो यही होगा आपके पास फाइनली आपके पास आंसर। तो हमारे पास आंसर हुआ एक्स की cube minus two x square minus के सेवन एक्स और माइनस के कितना आ जाए, वो प्लस के कितना आ जाएगा आपके पास फोर्टीन, प्लस के कितना आ जाएगा आपके पास फोर्टीन। तो इस तरह गाइज हम इन क्वेश्चनों को क्या करते हैं, सोल्व करते हैं। अगर आपको क्वेश्चन समझ में आए हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। टेक केयर, बाय बाय।